अपने एर का अक्याडमिक करेंडर जो है वो रिलीस किया हुआ है दोजार बाइस ते इस के रिगार्डिंग पूरा इंफॉर्मेशन जो है वो अल्रीडी शेर किया जा चुका है तो इसी के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट है कि आप सब की प्रिप्रेशन जो है वो एकदम अप्टू डेट चल रही होगी और मस्त तरीके से आप सभी प्रिपेर कर रहे होंगे क्योंकि नौवेंबर अठाइस को दोजार बाइस में नौवेंबर अटाइस को आपके एसस की बात नहीं है अद्वयत एजुकेशन एएंजे एक्जाम्स की टीम जो है आपके लिए कुछ बढ़ियां प्लान लेकर के आईए अभी डिसकस करेंगे तो फिल्हाल कुछ एकाद एक्जामपल कोशन लेते हैं कि एससी में किस तरीके के क्योशन प्रिप्रिप्रेशन करनी है और बहुत सारी डिटेश चली एक कोशन लेते हैं मस्टाइब से लिखा हुए विच फॉलिंग क्यापशिटर्स विल हैव लिस्ट एनर्जी स्टोड इन इट बेसिक एलेक्रिकल का एक चोड़ा सा सवाल है इस सवाल को लेते हैं जरा ठीक है तो हिंदी में इसको पढ़त दार्ज फिल फाइव तीसरा है चालिस फारड का क्यापशिटर चास्ट तो 400 वोल्ट और और आल विल्हाव दास्टेम अनर्जी स्टोड यह सभी जो डेटा है यह माईक्रो फैरेड में अविलेवल है ना दीज डेटा आर इन माईक्रोफार्ड यह सब यह 40 माईक्रोफारे इस तरीके से, तो या फिर सब में same energy stored होगी, इस टाप के सवाल अगर आएं exam में, तो इसको कैसे opt करना चाहिए, बिल्कु सिंपल सा तरीका है, इसका एक छोड़ा सा rule है, बेसिक सा, कि देखिए, capacitance के बारे में हम लोग जानते है, energy storage का अगर फिरोमिन आप देखो, तो energy is given as half c cv square, inductor का case होता, तो energy stored को आप किस से show करते है, inductor का case होता तो energy stored को आप half li square से show करते है, ठीक है, बस इतने का difference है, तो capacitor का case है, change in potential होने नहीं देता, उसे हिसाब से, जो potentials develop होंगे, उसके plates के across, उसके square के value के हिसाब से, उतने energy store होगी, ठीक, तो important thing है, कि capacitance का energy के storage से सीधा relation है, अगर आप बाकी चीज़ों को constant मानने थोड़े दर के लिए, तो आप बोल सकते हैं कि जो energy storage होगा, वो capacitance पे depend करेगा, directly proportional होगा, इसका मतलब जिसकी capacitance जादा होगी, energy भी जादा store करेगा, जिसकी capacitance सबसे कम होगी, energy भी वही सबसे कम store करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या पुछा, least energy stored, मतलब सबसे lowest amount of energy storage किस में होगा, तो उसी capacitor में होगा, जिसकी capacitance भी सबसे छोटी होगी, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 5 picofarad का जो capacitor है, यही सबसे छोटा है, बागी सब तो microfarads के range में, तो 500 picofarad बोलने का मतलब है, इसको value में, data में put करते हैं, capacitance, 500 picofarad, 500, 10 raise to the power minus 12, और V का square, voltage कितना है यहाँ पे, 10 kV से इसको charge कर रहे है, 10, into 10 raise to the power 3, और इस पूरे का square, ऐसा करके इसको solve कर लेंगे आप, it will be E is equals to half times of 500, 10 raise to the power minus 12, और यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 10 raise to the power 2 इधर, और 10 raise to the power 3 तो जा 6, 6 and 2, add हो जाएगा, त plus 8 और minus 12 को आप और simplify कर लेंगे, तो finally you will get E is equals to half times of 500, into half times of 500, into 10 raise to the power minus 4, minus 4, इसको simplify कर लेंगे और E is equals to 250, into 10 raise to the power minus 4, यह 25, 10 raise to the power minus 3, चाहे जिस भी form में बताए, जूल्स के form में unit आजाएगा इसका, ठीक है, तो बाकियों का भी आप चाहें, तो ऐसे ही solve करके देख सकते हैं, लेकिन सबसे lowest energy, सबसे least energy आपको इसी option में दिखाई देगी, तो ऐसे questions को smartly answer करने का क्या तरीका है, क्या सबको solve करके देखेंगे क्या, बिल्कुल भी ने, simple सा relation आप यह याद रखिए कि capacitance के साथ direct proportionality पे होता है energy का storage, ठीक है, energy का storage जो होता है, वो capacitance के साथ सीदे सीदे proportional होत तो जिसकी capacitance, अगर आपको least energy store चाहिए, तो सबसे lowest capacitance जिसका होगा, वही सबसे least energy store कर रहा होगा, ठीक है, यह इसके पीछे का basic concepts है, तो ऐसे सभी concepts, इस तरीके के और बहुत सारे सवाल जो है आपको कहां पे मिलेंगे, आपको Gator Academy Life Classes App पे मिलेंगे, संकल batch में, डिटेल में संकल batch SSC JEE के aspirants के लिए specially designed batch है, electrical engineering से जो बच्चे बिलॉंग करते हैं, यह उनके लिए design किया है, ठीक है, तो अगर आप electrical engineering stream से बिलॉंग करते हैं, तो आपको यह पूरा पूरा batch जो है SSC JEE के upcoming examination की, 2022 stage का examination है, उसकी तयारी करवाने के intention से बनाया गया है properly, और live classroom program है, पूरी इस batch की recorded lecture जो है, वो पूरी की पूरी लाइबरी आपको मिल जाएगे, शुरुवात से, तो मतलब अगर कोई बच्चा अपने according, अपने pace के हिसाब से बढ़ना चाहता है, कोई और speedly बढ़ना चाहता है, live से और आगे बढ़ना चाहता है, तो आपके पास वो sub-subjects पहले से pre-recorded form में available रहेंगे till the end, सारे के सारे subject, और उसके अराबर live classroom program, उन सभी subjects की फिर से चल रही होगी, पूरी की पूरी, एकदम proper schedule के साथ, proper timing के साथ, डेली के डेली, इसके और features आपको मैं बता लूँ, साठे 700 hours से भी जादा का content आपको मिलेगा expert faculty से, ठीक है, app पर पूरा content मि dual language यहनि की, जो faculties जो deliver करेंगे class में, वो dual language में रहेगा, वो Hindi, English, Mix में deliver होगी, सारी content, फिर, timely आपका Azure teacher के साथ, और सभी expert faculties के साथ, बीच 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 में meeting भी होती रहेगी, है ना, वो सब आपको guide करेंगे, time to time, आपसे queries पूछेंगे, की भई, आपको कहीं पर problem तो नही पूछेख faculties जो है, वो भी रहेंगे वहाँ, ठीक, तो best part यह रहेगा, तो आप अपने queries, अपने questions वहाँ पर पूछ पाएंगे, वहत आसानी से, then monthly online practice test जो है, वो भी रहेगा, फिर weekly practice problems हर हफते आपको मिलता रहेगा, है ना, और 365 दिन की इस course की validity रहेगी, पूरा 365 दिन की पंदरा जून तक के लिए, तो 15 जून से पहले अगर आप यह course लेना चाहते हैं, तो केवल और केवल 4500 रुका में यह course आपको मिल जाएगा, other than that, इस course की जो actual fees है, वो काफी जादा है, बट अभी फिरहल यह सर्फ 15 जून तक के लिए offer है, जिसमें यह 4500 रुका में यह course मि जलता है आपको, एक साल की स्कोर्स पर वैलिटी है, पूरी के पूरी, और आपकी classes 15 जून का डेट इसलिए है, क्योंकि आपकी classes जो है, वो 15 जून से शुरू हो जाएगी, पहली classes जो होंगी, वो basic electrical और geography की class शुरू होगी, आपकी basic electrical दो पहर, दो बच के 45 पनिट से होगा, और geography का जो lecture होगा, वो शाम 5 बजे से होगा, ठीक है, तो यह class कैसे attend कर पाएंगे, इसमें कैसे join हो पाएंगे, असान सा तरीका है, Google Play Store पर जाएगे, और वहाँ से gate academy live classes app को आप डाउनलोड कर लीज़े, ठीक है, इसी live classes app पे आपको दिखाई देगा SSCJE का संकल batch, बस उसको पड़ा पड़ से click करके join हो जाएगे, ठीक, और in case, एक और चीज में आपको बता दू, एक और important data, अगर in case किसी भी टाप की query आती है, तो आपके पास यह numbers है given, 975566224897131131562970839100, इन में से किसी भी number पे call कीजे, WhatsApp कीजे, लेकिन अपनी query समय रहते solve करवाईए, so that, कि इतने लंबे समय तक इंतिजार कर रहे थे, तो वो सब अपने तरफ से पूरा effort डालने वाले है, तो क्या आपका effort भी उतना ही जोड़दार होने वाला है, अगर आप seriously prepare करना चाहते हैं, तो adequate education AJ exams की team, आपके उस effort को कई गुना magnify करने की शमता रखती है, और कई गुना उसे magnify करेगी, so that कि जब आप exam में appear हो, तो आप crowd से आगे चले हमेशा, विलते हैं हाप सभी से next video में, till then stay connected and thank you very much.